हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to exam master channel. दिनांक 20 फरवरी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से अगर आप लेखपाल, कानूनगो, सहायक, कनिष्ठ, इन सारी वैकेंसीज़ के बारे में अगर देखना चाहते हैं, सिलेबस तो आपको अब तक बहुत लोगों ने बताया होगा, लेकिन जिस अंदाज में पेट एग्ज़ाम, जी हाँ दोस्तों, पेट एग्ज़ाम का जो सिलेबस है, जिस तरह से मैं आपको प्रारंभिक अर्हता परीक्षा जिसे कहते हैं, है ना, प्राइमरी एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी पेट, अब UPSSS की सभी भर्तियों में लागू होगा। जैसे अध्यापक बनने से पहले जरूरी है टेट यानी टीचर एलिजिबिलिटी, वैसे ही UPSSS की भर्ती में जरूरी होगा पेट। और पेट की तैयारी कैसे करेंगे? अगर गुरु पेट निकाल लिया तो मतलब नौकरी 90% है, 10% प्रयास आपको करना है, ये पहले समझ लो। अब इसका पाठ्यक्रम क्या है और निकालोगे कैसे पेट को, तो सबसे पहले देखो पेट एग्जाम में होता क्या है। प्राइमरी, ये देखिए, प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट पेट, है ना, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा प्रश्नों की संख्या होगी 100। मज़ा आ जाएगा इस पेपर की तैयारी करने में। अगर लेखपाल वगैरह बनना चाहते हो, राजस्व निरीक्षक बनना चाहते हो, कानून गो बनना चाहते हो, घुसना चाहते हो सिस्टम में, सरकारी नौकरी में, इंटर पास लोग एकदम बढ़िया से कर सकते हैं। 2 घंटा में 100 नंबर 100 क्वेश्चन। अभी 100 नंबर आएंगे किससे किससे, ये सोचो। इतिहास, पहला विषय है इतिहास, वह भारत का इतिहास, यानी विश्व का इतिहास नहीं पढ़ना है, भारत का इतिहास पढ़ना है। सिंधु, वैदिक संस्कृति, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, मौर्य वंश, गुप्त वंश, हर्षवर्धन, राजपूत काल। सोचो 5 नंबर का इतिहास में इतना टॉपिक है। सल्तनत काल, मुगल, मराठा, ब्रिटिश, अरे यार 13-14 टॉपिक दे दिया और नंबर 5 हैं। फिर राष्ट्रीय आंदोलन से आएगा 5 नंबर। चलो ये बढ़िया है, ये मेरा फेवरेट सेक्शन है। राजा राम मोहन राय से लेकर के स्वामी विवेकानंद तक का सारा स्वाधीनता आंदोलन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, क्रांति आंदोलन और जितने भी विधायी संशोधन अधिनियम है, भारत छोड़ो आंदोलन, आज़ाद हिंद फौज तक, यानी हम कह सकते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस की आज़ादी के बीच जितने मूवमेंट हुए सब 5 नंबर में कवर करेंगे EXam Master चैनल के थ्रू। तीसरा विषय है गुरु भूगोल। भूगोल में इंडियन ज्योग्राफी के साथ थोड़ा बहुत नदियाँ, पर्वत, पहाड़ ये सब देख लेंगे। भारत का राजनैतिक भूगोल देख लेंगे कि सीमा भैया किस किस देश से टच करती है, यहाँ का जलवायु क्षेत्र कितने हैं, मौसम कैसा रहता है और यहाँ का टाइम जोन 5:30।
जनसांख्यिकी परिवर्तन और प्रवास पाँच नंबर की, ज्योग्राफी पंद्रह हो गया, इकोनॉमी पाँच नंबर की आएगी, बहुत बढ़िया बात है भाई। इसके बाद संविधान आएगा पाँच नंबर यानी हो गया पच्चीस, साइंस आएगा पाँच नंबर तीस, अंक गणित पाँच नंबर पैंतीस, हिंदी पाँच नंबर चालीस, क्या बात है, कुले टेस्ट कर लेंगे, ठीक है। अंग्रेजी पाँच नंबर पैंतालीस, रीजनिंग पाँच नंबर पचास, सामायिकी यानी करंट अफेयर दस नंबर का साठ, सामान्य जागरूकता जनरल अवेयरनेस यानी जीएस जिसे आप कहते हैं जनरल स्टडी, ये भी दस यानी सत्तर। दस नंबर का क्या आएगा? कॉम्प्रिहेंशन, हिंदी गद्यांश में दस नंबर आएगा, ठीक है। हिंदी अपठित गद्यांश विवेचन विश्लेषण दस अस्सी हो गया। ग्राफ विशेष, ग्राफ की व्याख्या और विश्लेषण, ये देखिए, ये भी इस पर पाँच नंबर यानी दस नंबर नब्बे हो गया। और तालिका की व्याख्या और विश्लेषण, तालिका से रिलेटेड दस यानी टोटल सौ नंबर का ये आपका पाठ्यक्रम है पेट का। अब अगर आप पेट की तैयारी करना चाहते हैं, लेखपाल के बैच के लिए जुड़ना चाहते हैं, तो हमारे व्हाट्सएप नंबर चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे पर अपना नाम, जिला का नाम और कोर्स का नाम पेट यानी पीईटी लिख करके भेजें। एकदम सरकारी नौकरी अगर लेना है, इंटर पास होने के बाद लेखपाल वगैरह बनना है, तो पहले इस प्रारंभिक पात्रता परीक्षा को निकाल लो। आपकी 90 परसेंट नौकरी जो है वो डन हो जाएगी। इसको क्वालिफाई करते ही आप उस श्रेणी में आ जाओगे कि हाँ अब आपको नौकरी मिल सकती है, है ना। तो खाली अपना नाम और ज़िला का नाम भेजो, आपको NOTES मिलेगा पेट का, क्लास मिलेगी पेट की और पूरा कंप्लीट बैच मिलेगा। बस पेट एग्ज़ाम लिखना ज़रूर मत भूलना, ठीक है। दिल से लग जाओ तैयारी करने के लिए और कर दो अपने माँ बाप का सपना पूरा। जोश में आकर के होश में आ जाओ और फिर देखो कैसे होता है सपना पूरा। सरकार ने सिलेबस दिया है तो वैकेंसी ज़रूर देगी और वैकेंसी पहली बार होगी, यानी पेट एग्ज़ाम पहली बार हो रहा है तो पहली बार में मार दो चौका, जीत लो बाजी और दे लो नौकरी एक अपने घर वालों को, कर दो सम्मान ऊंचा। Thank you so much. सभी इंटर पास तैयारी में लग जाओ पेट की, सभी जितने ट्वेल्थ पास हैं। शुक्रिया।